Hello friends, hello and welcome to my channel. कैसे हैं आप लोग दोस्तों? आज का वीडियो वेरी इंपॉर्टेंट मैसेज, ठीक है, मेरा खुद का एक एक्सपीरियंस जो रिसेंटली हुआ है मुझे, तो उसके रिगार्डिंग ही ये मैसेज उससे जुड़ा हुआ है, ठीक है। ध्यान से सुनिएगा। मे बी ऐसी सिचुएशंस आपकी लाइफ में या तो आ रही होंगी या आ जाएंगी, और बहुत पॉसिबिलिटी है इस टाइम पे, ठीक है। इलेवन इलेवन पोर्टल के बाद से बहुत सारे ट्रिगर्स आ रहे हैं और आएंगे, ठीक है। बट मैटर ये करता है कि आप उनको हैंडल कैसे करते हैं, उस टाइम पे आप कैसे बैलेंस करते हैं। सो देर अभी recently I have to make a decision, मेरे को एक डिसीज़न लेना था, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट डिसीज़न, लाइफ टाइम का decision, okay. I I have to, मतलब मुझे उसको लेना ही है, लेना ही था, ठीक है, ऐसा वाला सिचुएशन था। और अ, उस टाइम पे, ठीक है, अ, बिल्कुल अ, मैं उस चीज़ को लेके बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा अ, जो है क्वेश्चन कर रही थी डिवाइन से, यूनिवर्स से क्वेश्चन कर रही थी कि क्या मैं सही जा रही हूँ। एंड यूनिवर्स मुझे हर पल गाइड कर रहे थे, हर पल गाइड कर रहे थे, ठीक है, कि, कि हाँ ठीक है, रास्ता दिखाया जा रहा था कि ये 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 मीन्स साइन वगैरह, ठीक है। तो अभी होता क्या है कि okay, I made up my mind ना, मैंने बिल्कुल अपना वो चीज़ का डिसीज़न कर लिया। एंड आफ्टर that जब मैंने उसको रिवील किया किस पर्सन के सामने, जिसे मैंने हमेशा से माना है, जो मेरी अवेकनिंग से लेके मेरी जर्नी में अगर मेरी बात को कोई समझ सकता है, मेरा सोलमेट, उसके सामने, उसके साथ मैं ये चीज़ शेयर करती हूँ। और जब मैं शेयर करती हूँ तो मुझे मुझे मतलब हमेशा से पता है कि वो मेरे साथ है, ठीक है, हमेशा से मुझे पता है कि वही है जो मेरे साथ है। और <clears throat> मैंने उससे ये बात शेयर की, एंड जब मैंने उससे ये बात शेयर की तो जो रिएक्शन निकल के आया, it was like, जिसको कह सकते हो आप धड़ाम से ज़मीन पे आके गिरना ना, जिससे हम एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं कि नहीं ये पर्सन तो हंड्रेड एंड वन परसेंट मेरी बात को समझ रहा है, हमेशा से समझता आया है, अब भी समझेगा, मेरा साथ देगा इस चीज़ के अंदर, ठीक है। सो ये बहुत बड़ा ट्रिगर आया है इस टाइम पे कि बहुत बड़ा मेरा रिवीयल हुआ मेरे सामने, ठीक है, क्योंकि होता है टाइम टू टाइम आपको चीज़ें रिवीयल होती हैं, because आपको किसी पे भी डिपेंडेंट नहीं रहना होता है, ठीक है। मैं डिपेंडेंट नहीं थी, मैंने जस्ट शेयर किया और ये एक्सपेक्ट किया क्योंकि हमेशा वो अंडरस्टैंड करता है तो वो अंडरस्टैंड करेगा, ओके। बट यहाँ पे आपके लिए समझने वाली बात क्या है, ठीक है, क्योंकि पोर्टल चल रहा है, ठीक है, पोर्टल is open, ascension चल रहा है। सो, वहाँ पे मैंने उस चीज़ को इस तरह से समझा कि it's a divine test, आपसे वो पर्सन भी चीज, जब आपको बहुत इंपॉर्टेंट लाइफ टाइम का डिसीजन लेना है, उस टाइम पे आपसे वो पर्सन भी छीन लिया जाएगा जिससे आप, जो आपका सबसे ज़्यादा साथ देता था या जो आपको, जिस पे आप विश्वास कर सकते थे, वो पर्सन भी आपसे छीना जाएगा। Because they want to test, universe wants to test कि आप उस टाइम पे अब रह के बताओ बैलेंस में। सो, अगर ऐसी कोई भी कंडीशंस आती हैं, किसी भी टाइप के ट्रिगर्स आते हैं, कुछ चीज़ें आपके सामने रिवील होती हैं, कुछ रिश्तों की सच्चाई अगर इस टाइम पे आपके सामने रिवील हो रही है, कुछ नई चीज़ें आ रही हैं, ओके, अगेन एंड अगेन आके कार्मिक्स आपको ट्रिगर कर रहे हैं, ठीक है, और यहाँ पे आप ये भी बहुत पॉसिबिलिटी है कि आप कई जगह पर दोराहों पे आके फंसोगे जहाँ आपको क्विक डिसीजन लेने की ज़रूरत पड़ेगी। उस टाइम पे आपको क्या करना है, डिवाइन की गाइडेंस मांगनी है। दूसरी बात, डिवाइन पे यकीन नहीं खोना। अब देखिए नॉर्मल सिचुएशंस में क्या होता है, जिस पर हम सबसे ज़्यादा यकीन करते हैं, जो हमारा, जिसको हम सोलमेट कहते हैं अपना, ठीक है, वही हमारा साथ छोड़ते, वही हमको समझने से इनकार करते, तो वहाँ पे क्या होगा, वहाँ पे इंसान टूट जाएगा, वो भगवान को क्वेश्चन करेगा कि भगवान ऐसा क्यों। तो यहाँ पे आपको यही ध्यान रखना है, ठीक है, मैंने उस चीज़ को समझा, it's a test of universe, ठीक है, ये बस टेस्ट है, एक छोटा सा ट्रिगर है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बट डिवाइन को कभी भी क्वेश्चन नहीं करना है, डिवाइन will को तो कभी भी क्वेश्चन नहीं करना है, क्योंकि भगवान जी जब जब आप किसी पर्सन से एक्सपेक्ट करोगे तो भगवान जी आपको उस जगह से वो चीज़ रिवील करवा के अपनी साइड मोड़ेंगे ही मोड़ेंगे, ठीक है। <coughs> तो ऐसे सिचुएशंस भी लाइफ में आएंगी और इस टाइम पे ज़्यादा आएंगी, ट्रिगर्स आ रहे हैं, ट्रिगर्स आएंगे। एंड सेकंड थिंग और है, बहुत सारे डीएफ जो पहले बैलेंस्ड हो चुकी थी, अच्छी तरह से बैलेंस हुई होंगी, इन्हीं एक दो दिन में के दरमियान बता रही हूँ, दो तीन दिन के दरमियान उनको शायद बहुत ज़्यादा इम्बैलेंस एनर्जी फील हो रही होगी। कुछ को नंबनेस जैसा फील हो रहा होगा कि मैं अपने पार्टनर की कोई फीलिंग फील क्यों नहीं कर पा रहा हूँ, पा रही हूँ, ठीक है, या मुझे कुछ एनर्जी कैच क्यों नहीं हो रही है, कुछ एक नमनेस जैसी कंडीशन आ रही होगी। और या फिर जो है कार्मिक्स बहुत ज़्यादा सरफेस हो रहे होंगे, ठीक है, जो ऑलरेडी अच्छे बैलेंस में थे, जिनके कार्मिक्स भी काफ़ी पीस में उनके साथ आ चुके थे, बट सडनली वो वापस से वैसा ही बिहेव करने लगेंगे। तो कुछ भी नहीं है, ये सिर्फ यूनिवर्स के टेस्ट हैं, ये सब इल्यूज़न है, ओके, ये सब कुछ इल्यूज़न है। ये आपका नमनेस फील करना, it doesn't mean कि आपने अपना बैलेंस खो दिया है। वैसे में आपको प्रेयर्स का सहारा लेना है, मेडिटेशन का सहारा लेना है, मेडिटेशन में जाना है, एंजल्स प्रोटेक्शन मांगनी है, एंजल से प्रे करना है, बस।
बार बार प्रे करते रहिए, जहाँ मौका मिले प्रे करिए करिए, ओम का जाप करिए, करते रहिए करते रहिए, ठीक है। और एक चीज़ जो रूटीन में आपको करनी चाहिए, जो मैं रोज़ ही करती हूँ, कपूर लोबान की धुनी करनी चाहिए, ज़रूर करिए, क्योंकि उससे आपका आसपास का जितनी भी नेगेटिविटी होती है वो क्लेंस हो जाती है, ठीक है। और साथ ही आपका ऑरा क्लेंस भी होता है, तो वो ज़रूर करते रहिए। और आप ये कर सकते हो कि मेडिटेशन कर रहे हैं तो कोई खुशबू जला के करिए, ओके। उस टाइम पे इंसेंस स्टिक्स हो गई, अगरबत्ती वगैरह, कपूर वगैरह, कुछ भी जला के जिसकी आपको खुशबू अच्छी लगती है वो यूज़ करिए, फ्रेगरेंस यूज़ करिए, ठीक है। सो यहाँ पे आपको ट्रिगर्स आएंगे इस टाइम पे, इट्स हाई टाइम. और एक दो दिन के अंदर बहुत सौ को ये फील हुआ होगा जो कि हमारा बैलेंस कहाँ गया, हम तो बहुत बैलेंस में थे, हम एक अचानक से हम इतना नम क्यों फील कर रहे हैं, हाई वाइब्रेशन में थे, अचानक से हमको ऐसा मतलब ऐसा फील होगा आपको जैसे कोई फीलिंग्स है ही नहीं, ओके। आप इवन अगर, क्योंकि ये सब इल्यूज़न है, यूनिवर्स का टेस्ट चल रहा है, इल्यूज़न चल रहा है, ठीक है। तो इस इल्यूज़न को आप कैसे पास कर लेते हो, बस ये मायने रखता है। तो इस टाइम पे घबराना नहीं है और अपना बैलेंस नहीं खोना है, और अपने आप को कभी भी कभी भी इन्फीरियर करके नहीं देखना है कि मैं, मेरा तो, मैं तो वापस वहीं पहुंच गई और अब तो मेरा तो क्या होगा क्या बनेगा, ठीक है। ऐसा कुछ भी नहीं है, ये जस्ट एक इल्यूज़न है पोर्टल के टाइम पे। आपको बस इस टेस्ट को पास करना है। और जो वाली सिचुएशन मैंने अपनी बताई है, अगर वैसी सिचुएशन किसी के साथ आती है, लोग पलटी मारते हैं, डजेंट मैटर, मत घबराइए, डिवाइन पे से अपना यकीन मत खोइएगा। देखो मैं एक मिनट के लिए भी नहीं हिली, क्योंकि मैं जो उस पर्सन के वर्ड्स थे उनके थ्रू समझ गई कि ये डिवाइन टेस्ट है, ओके, ये, ये मेरे साथ हुआ करते थे, इनको भी मुझसे छीन लिया गया है अभी के लिए, ताकि मैं अपने आप को प्रूव करके इस टेस्ट में से निकल के आ सकूं। So always keep that type of an attitude, ठीक है। नोबडी is perfect, ठीक है। मैं भी अगर बैलेंस हूँ, प्रॉपर बैलेंस मैंने अपने आप को किया, it doesn't mean कि मेरे साथ ट्रिगर्स नहीं आएंगे या मेरे साथ लाइफ में सिचुएशंस नहीं आएंगी, ठीक है। आती हैं, अभी तक भी आती हैं। So take care of that. अपने आप का ध्यान रखिए, अपने आसपास का ध्यान रखिए, ओके। तो ये तो थी कुछ गाइडलाइंस। अभी आ, इस टाइम पर प्रॉपर अपना बैलेंस को मेंटेन करके रखना, that is a challenge for you, okay. जो चीज़ आपको सबसे ज़्यादा प्यारी होगी, एक पल के लिए आपको ऐसा वाला फीलिंग दिया जाएगा कि ये गया, ठीक है? बट उस टाइम पे आपको, क्योंकि वो डिवाइन आपके बिलीफ को टेस्ट कर रहे हैं, भाई आपने बैलेंस तो किया है, आप तो बैलेंस में तो हो, लेकिन देखा तो जाए, चेक तो किया जाए कि आप कितना बैलेंस में हो। एक पल के लिए भी दुनिया का मेरा एक हमेशा हमेशा मैंने अपने दिमाग में, मेरे दिमाग में हमेशा एक चीज़ रहती है कि दुनिया का आखिरी व्यक्ति भी अगर मुझसे बात करना बंद कर देगा, मुझसे रखना बंद कर देगा, तब भी भी कुछ नहीं बिगड़ सकता मेरा। और ये मैं इसलिए बोल रही हूँ कि पिछले कुछ टाइम से मेरे पास केसेस आए हैं जिनमें यही हो रहा है कि वो लोग ये बोल रहे हैं कि अचानक से अचानक से चीज़ें क्यों ऐसे हो गई हैं, मैं तो बहुत अच्छी चल रही थी, ठीक है। तो वो आपके टेस्ट चल रहे हैं, उस टाइम पे घबराना नहीं होता है, उस टाइम पे तो खुद को प्रूव करके निकलना होता है। ओके, जब आप टेस्ट की तैयारी करते हो तो आप हर तरह की तैयारी करते हो, लेकिन एग्जामिनेशन हॉल में आपको अकेले ही जाना होता है, वो एग्ज़ाम आपको अकेले ही देना होता है, ठीक है। और कोई साथ छोड़ता है, कोई ट्रिगर करता है, क्यों किसी से एक्सपेक्ट करना भैया, अकेले आए थे अकेले जाना है, क्यों किसी का साथ देखना है, ठीक है। तो यूनिवर्स आपको हर पल यही सिखाते हैं, प्यार सबसे करो, एक्सपेक्ट किसी से मत करो, उम्मीद किसी से मत रखो। किसी के लिए कुछ कर भी रहे हो ना, लाइट वर्क भी कर रहे हो, ब्लेसिंग्स की भी उम्मीद अगर आपने की है ना, तो आपने उसके बजाय अपने लिए कुछ मांग लिया, वो खुद आपको ब्लेस करेगा, वो अलग बात है, ठीक है। आप एक्सपेक्ट मत करो, only send your love, never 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 ever expect from the human beings. उनसे एक्सपेक्ट मत करिए, वो तो खुद कठपुतलियाँ यूनिवर्स के हाथ की, ठीक है। सो ये वीडियो था, प्लीज़ इससे मोटिवेशन लेना, मैसेज समझना, वीडियो समझना, कुछ भी समझना, बट इससे मोटिवेशन लेना और अभी के टाइम पे मोटिवेटेड रहना, अपनी एनर्जी को लो मत आने देना। सो ठीक है, और कुछ बताना बाकी रह गया क्या? हम्म, हाँ नहीं, ऐसा कुछ नहीं है अब, ठीक है, बाय।